Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं स्वेटर के कंधे जो टू पार्ट में होता है उसे सुई से किस तरह से सिलाई करने पर यहाँ जॉइंट पता नहीं चलेगा, एक जैसा बन के आएगा वो मैं बताऊंगी। और फ्रेंड्स, अगर आप बिगनर हैं, सिर्फ उल्टी सीधी बनाना आता है तो भी आप इस वीडियो को देख सकते हैं। मैं सफाई के साथ बनाना बताऊंगी। इस वीडियो को देखने के बाद आप किसी भी फंदों को सुई से सिलाई करके ज्वाइंट कर सकते हैं, जैसे आर्म होल का डबल बॉर्डर, गले का डबल बॉर्डर या फिर स्वेटर के बॉटम का डबल बॉर्डर आप इजी से बना लेंगे। सभी में सिलाई करने का स्टेप सेम ही होता है। अब यहाँ पर देखिए दोनों साइड का, देखिए बैक साइड और फ्रंट साइड दोनों का सीधी साइड ऊपर की तरफ रहेगा और दोनों का फंदा इक्वल ही होना चाहिए जैसा कि होता है। अब वन साइड के बुल में हम इस तरह से स्वेटर सिलने वाला नीडल डाल लिए हैं। आपके पास स्वेटर सिलने वाला नीडल है तो उसी से आप सिलाई करिए तो सही रहेगा, नहीं तो आप नॉर्मल नीडल से भी कर सकते हैं। अब देखिए दोनों पार्ट को हम इस तरीके से ले लेंगे, सीधी साइड ऊपर की तरफ ही रहेगा। अब यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, ये जो फ्रंट साइड का फंदा है उसे हम जैसे उल्टा बुनते हैं उस तरीके से ले लेंगे और सिलाई कर देंगे। इस फंदा को अभी स्किप नहीं करेंगे। ये बैक साइड का फंदा है उसे जैसे सीधा बुनते हैं उस तरीके से लेंगे। देखिए इस तरह से लेकर सिलाई कर देंगे और इस फंदा को भी अभी स्किप नहीं करेंगे, जब सेकेंड टाइम आएंगे तब स्किप करेंगे। देखिए अब यहाँ पर फ्रंट साइड में फर्स्ट टाइम में इस फंदा को जैसे उल्टा बुनते हैं, देखिए यहाँ पर जैसे उल्टा बुनते हैं उस तरीके से लेकर के सिलाई किए थे। अब सेकेंड टाइम में जैसे हम सीधा बुनते हैं उस तरीके से लेकर के इस फंदा को स्किप कर लेंगे और सिलाई कर देंगे। नेक्स्ट फंदा को जैसे हम उल्टा बुनते हैं उस तरीके से लेकर के सिलाई करेंगे, लेकिन इस फंदा को अभी स्किप नहीं करेंगे, जब सेकेंड टाइम आएंगे तभी स्किप करेंगे। अब बैक पार्ट में देखिए फर्स्ट टाइम में जैसे सीधा बुनते हैं उस तरीके से लेकर के सिलाई किए थे, सेकेंड टाइम में जैसे उल्टा बुनते हैं उस तरह से लेकर के हम इस फंदा को स्किप कर लेंगे और नेक्स्ट फंदा को जैसे सीधा बुनते हैं उस तरह से लेकर के सिलाई कर देंगे। यही टू स्टेप है फ्रेंड्स जिसे आपको फॉलो करनी है और फंदे को फर्स्ट टाइम में स्किप नहीं करिए। अगर बिगनर हैं तो आप बिल्कुल भी ना करिए, नहीं तो कंफ्यूजन होगी और सही से फंदा पता नहीं चलेगा सिलाई करने में। अब देखिए फ्रंट साइड में जैसे हम सीधा बुनते हैं उस तरीके से लेकर के इस फंदा को स्किप करेंगे।
और नेक्स्ट फंदा को जैसे हम उल्टा बुनते हैं उस तरह से लेकर के सिलाई कर लेंगे। और जब बैक पार्ट में जाएंगे, देखिए जब पीछे की तरफ जाएंगे तो जैसे हम उल्टा बुनते हैं उस तरीके से लेकर के इस फंदा को स्किप करेंगे। और नेक्स्ट फंदा को जैसे हम सीधा बुनते हैं उस तरह से लेकर के सिलाई कर देंगे। देखिए अब फ्रंट पार्ट में जैसे हम सीधा बुनते हैं उस तरीके से लेकर के स्किप करेंगे। और नेक्स्ट फंदा को जैसे हम उल्टा बुनते हैं उस तरह से लेकर के सिलाई कर देंगे। इसी स्टेप को आपको फॉलो करनी है। देखिए बैक साइड जाने पर जो स्टार्टिंग का फंदा है उसे जैसे उल्टा बुनते हैं उस तरीके से लेकर के स्किप करेंगे और नेक्स्ट फंदा को जैसे सीधा बुनते हैं उस तरीके से लेकर के सिलाई कर देंगे। और जब फ्रंट साइड आएंगे तो स्टार्टिंग का फंदा जैसे सीधा बुनते हैं उस तरीके से लेकर के स्किप करेंगे और नेक्स्ट फंदा को जैसे उल्टा बुनते हैं उस तरीके से लेकर के सिलाई कर देंगे। तो इसी स्टेप को आपको फॉलो करते जानी है। देख सकते हैं फ्रेंड्स इसे बनाना कितना आसान है और सफाई से बन के भी आता है। देखिए अब बैक पार्ट में जैसे उल्टा बुनते हैं उस तरीके से लेकर के इस फंदा को स्किप करेंगे और नेक्स्ट फंदा को जैसे सीधा बुनते हैं उस तरीके से लेकर के सिलाई कर देंगे। थोड़ा सा आप ध्यान दीजिएगा तो बहुत ही इजी लगेगा बनाने में। देखिए बिल्कुल सफाई के साथ ये बन के आता है। अब फ्रंट पार्ट में जैसे हम सीधा बुनते हैं उस तरीके से लेकर के इस फंदा को स्किप करेंगे। नेक्स्ट फंदा को जैसे उल्टा बुनते हैं उस तरीके से लेकर के सिलाई कर देंगे। बैक पार्ट में जैसे उल्टा बुनते हैं उस तरीके से लेकर के स्किप करेंगे और नेक्स्ट फंदा को जैसे सीधा बुनते हैं उस तरीके से लेकर के सिलाई कर देंगे। फिर से फ्रंट पार्ट में देखिए जैसे सीधा बुनते हैं उस तरीके से लेकर के स्किप करेंगे और नेक्स्ट फंदा को जैसे उल्टा बुनते हैं उस तरीके से लेकर के सिलाई कर देंगे। बैक पार्ट में जैसे उल्टा बुनते हैं उस तरीके से लेकर के स्किप करेंगे। नेक्स्ट फंदा को जैसे सीधा बुनते हैं उस तरीके से लेकर के सिलाई कर देंगे। अगर आपको बनाने के लिए आ जाएगा तो फर्स्ट टाइम में भी फंदे को स्किप कर सकते हैं, लेकिन अगर आप बिगनर हैं तो आप ना कीजिए तो ही अच्छा रहेगा। देखिए फ्रेंड्स कितना सफाई के साथ ये बन के आ रहा है, तो आप भी इसी तरह से फॉलो करते हुए बनाइए। देखिए फ्रंट पार्ट में जैसे हम सीधा बुनते हैं उस तरीके से लेकर के स्किप करेंगे और नेक्स्ट फंदा को जैसे उल्टा बुनते हैं उस तरीके से लेकर के सिलाई कर देंगे। बैक पार्ट में जैसे उल्टा बुनते हैं उस तरीके से लेकर के स्किप करेंगे और नेक्स्ट फंदा को जैसे सीधा बुनते हैं उस तरीके से लेकर के सिलाई कर देंगे।
इसी तरह से बनाते हुए हम सभी फंदे की सिलाई कर देंगे। देखिए कुछ फंदा और मैं सिल करके आपको दिखा देती हूँ। I hope आपको समझ में आ गया होगा। बैक पार्ट में इस तरह से हमें फंदे को लेनी है और सिलाई कर देंगे। फ्रंट साइड आएंगे और जैसे हम सीधा बुनते हैं उस तरीके से लेकर के स्किप करेंगे। नेक्स्ट फंदा को जैसे उल्टा बुनते हैं उस तरीके से लेकर के सिलाई कर देंगे। बैक पार्ट का फंदा जैसे उल्टा बुनते हैं उस तरीके से लेकर के स्किप करेंगे। नेक्स्ट फंदा को जैसे सीधा बुनते हैं उस तरह से लेकर के सिलाई कर देंगे। तो फ्रेंड्स इसी तरह से बनाते हुए हम लास्ट तक आ जाएंगे। देख सकते हैं बिल्कुल फिनिशिंग के साथ ये बन के आता है। तो मैं यहाँ लास्ट में आपको दिखाती हूँ कि किस तरह से बनानी है। देखिए फ्रेंड्स मैं सिलाई करते हुए लास्ट तक आ गई हूँ और ये लास्ट में दोनों साइड का थ्री थ्री फंदा बचा हुआ है। तो फ्रंट साइड में जैसे हम सीधा बुनते हैं उस तरीके से लेंगे और स्किप करेंगे। नेक्स्ट फंदा को जैसे उल्टा बुनते हैं उस तरीके से लेकर के सिलाई कर देंगे। बैक पार्ट में जैसे उल्टा बुनते हैं उस तरीके से लेकर के स्किप करेंगे। नेक्स्ट फंदा को जैसे सीधा बुनते हैं उस तरह से लेकर के सिलाई कर देंगे। फिर से फ्रंट पार्ट में जैसे हम सीधा बुनते हैं उस तरीके से लेकर के इस फंदा को स्किप करेंगे और लास्ट का फंदा जैसे उल्टा बुनते हैं उस तरीके से लेकर के इस सिलाई को हटा देंगे, सिलाई कर लेंगे। अब बैक पार्ट में जैसे उल्टा बुनते हैं उस तरीके से लेकर के स्किप करेंगे और लास्ट का फंदा जैसे सीधा बुनते हैं उस तरीके से लेकर के सिलाई कर देंगे। उसके बाद इस सिलाई को भी हटा देंगे। अब लास्ट में देखिए इस फंदा को जैसे सीधा बुनते हैं उस तरह से लेंगे और बैक पार्ट का फंदा जैसे उल्टा बुनते हैं उस तरीके से लेकर के सिलाई कर देंगे।
तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसे बनाना कितना आसान है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अगर कोई कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। इसी तरह से स्टेप फॉलो करते हुए सिलाई करिए तो आपको बनाने में इजी लगेगा। देख सकते हैं बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि यहाँ पर सिलाई किया हुआ है और सफाई के साथ बन के भी आता है। दूसरे कंधे को भी हम इसी तरह से सुई से सिलाई करते हुए सिल लिए हैं। I hope friends आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो लाइक शेयर एंड मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thanks for watching.